अब बात करते हो तो प्रिदेश की जहांके सदार्थ नगर विकास खंड बढ़नी के इटहिया गाउ में समस्याओं का अमबार लगा हुआ है गाउ में नालियों का निर्माण नहीं है गंदे पानी घर के सामने सड़क पर बहने के कारण कई बार ग्रामीड चोटिल हो चुके हैं रास्तों में जल भराव होने के कारण हुने काफी मशकत करनी पड़ती है आजादी के 75 साल के बाद से अभी तक गाउ में नालीद का निर्माण नहीं हुआ है तो वहीं स्वक्ष पानी के लिए भी कोई सुविधा नहीं है इंडिया मार का हैंड पंप सिर्फ हवा फेक रहे हैं पानी निकले भी कैसे जब 3 साल से नलों की मरमत नहीं की गई है आपको उताते की गाउ में कभी खुलिक बैठत नहीं होती है ग्रामीन की समस्या सुनने वाला कोई नहीं है उनकी सारी समस्याएं रामभरों से ही दिख रही है ग्राम परधान मौन धारण की हुए हैं, ग्राम सचिव को गाउं में आने की फुरसत नहीं है, सड़क, नाली और पात्रों के लिए आवास तक की सुविधा नहीं है ये सारा नजारा बढ़नी विकास छेत्र के ग्राम इटहिया में देखने को मिला वहीं खंड विकास अदिकारी बढ़नी संतोष कुमार सिंग से जब बात की गई तो उन्होंने कहा कि हम दिखवा लेते हैं जो भी समस्या है उसका निस्ता रण करवा दिया जाएगा सिधात नगर से इवरा 24 न्यूस के लिए समाधाता नियामात तुल्ला की रिपोर्ट अभी तक की लिग्भा किक नहीं बनेगा आप ने पर्धान से कहा कफी करें लेकन लोग तो कहते हैं ना जागा बेलेगा आप लोको आवाश ने शौचाले कुछ मिला कि नहीं बहीं आपने गराम पर दान या शची करहाएं सब कुछ का है क्या कह रहे हैं वो बोल लेंगे मिलेगा बनेगा मिलेगा बनेगा इसे बोले हैं सब लोग ऐसे मिले दो चार जने आए इधर पैशे भी दिया 200-300 रुपिया लेके चले कोई दिखाई नहीं दिया तब से अब लोग का जो पानी गिर रहा है नलका पानी नाली इसे लोग आते जाते हैं इसमें क्या दिक्कत नहीं होती है आप लोग को बहुत दिखक थे लेकिन पर्दार लोग से जब कहा जाता तो सुनते नहीं है कह रहा हैं क्या कह रहे हैं कूछ नहीं कहता बनेगा गानेगा तो बनेगा डिवायर और और कोई किया नाम है आपका कौन सा ग्राम सभा है यह बताइए आप लोग को आवास मिला है यह यहां तक का आज तक का भी यहां पर जो है नाली नहीं बना हुआ है तो पानी कहा जाता है